इंडिया टीवी यूट्यूब चैनल को सब्स्राइब करें और बेल आइकन तबाएं पुलिस की जाच में एक वीडियो भी सामने आ रहा है कहा जा रहा है कि महंद एक वीडियो की वज़े से परिशान थे और उस वीडियो के जरिये महंद को ब्लैक मेल किया जा रहा था अब पुलिस की जाच कहा तक पहुँची है इस बारे में हमारे समादात अविशाल परताप सिंग ने एक रिपोर्ट भेजिए आपको दिखा रहे महंत नरेंदर गिरी की मौत कैसे हुई इसको लेकर के प्रियागराज पुलिस इन्वेस्टिकेशन आगे बढ़ा रही है लेकिन इन्वेस्टिकेशन आगे बढ़ने के बावजूद फिलहाल कोई कंक्रीट नतीज़ा पुलिस के पास नहीं पहुच पाया है कारण ये है कि जितने भी इस पूरे मामले में किरदार हैं वो सभी ये कह रहे हैं कि महंत जी आत्महत्या नहीं कर सकते वो चाहे आरोपी नंबर वन आनंद गिरी हो या फिर कोई भी महंत और तूसरा संद सभी का कहना है कि इस मामले की सीबी आई जाच होनी चाहिए पता ये भी लगा है कि महंत जी को ब्लैक मेल किया जा रहा था बाखायदा एक वीडियो के जरिए कौन सा ये वीडियो था किसने ये वीडियो बनाया था और इस वीडियो में आखिर क्या था इस पूरे मामले को लेकर के जाच की जा रही है इंवेस्टिगेशन की आ जा रहा है आप देख सकते हैं कि पुलिस की बैरिकेटिंग यहाँ पर की गई है पुलिस के लोगों को यहाँ पर तयानात किया गया है ताकि पुलिस की जो इंवेस्टिगेशन हो रही है वो निश्यत दोर पर आगे बठते रहे हैं और लोग जो यहां पर आ रहे हैं अंतिम दर्शन करने के लिए वो असानी ही दर्शन करके जा सकें सवाल ये उठता है कि जिस वीडियो के बारे में चर्चा की जा रही है महन जी चुकी प्रभावशाली व्यक्तित थे सभी को वो जानते थे सभी के साथ उनके अच्छे संबन्द थे चाहे वो जिला प्रशाशन की बात हो पुलिस की बात हो या फिर खुद मुख मंतरी योगिया दितनात सवाज ये उटता है कि आखर ऐसी कौन सी मजबورी थी ऐसा ऐसा कौन सा विडियो था जिसकी वज़े से महन जी इस विडियो के बारे में किसी से चल्चा नहीं कर रहे थे जबकि बतायाई ये जा रहा है पिछले एक हफ़ते से वो परिशान चल रहे थे लगातार परेशान चल रहे थे तो ऐसे में इस वीडियो की भूमिका सबसे ज़ादा महत्पून हो जाती है और जानकारी ये भी मिली है कि सोमवार शाम पाम बच के 20 मिनिट से एक से दो दिन पहले इस पूरे मामले में महत्प जी ने बाकाइदा एक नई नायलोन की रसी मंगवाई थी और सूत्र बताते हैं कि इसी रसी का इस्तमाल क्या है महत्प नरेंदर गिरी ने आत्महत्या के लिए यानि कि सब कुछ उनके मन में चल रहा था सारी पीडाएं चल रही थी सभी चीजों से वो ग्रसित थे बाकाइदा उनने साथ पन्ने का सूसाइड नोट लिखा जिसकों की वसीहत के तौर पे भी देखा जा रहा है तो ये कहा जा सकता है कि ये सारी चीजें पिछले हफ़ते भर से दस दिन के बीच में चल रही थी और उसको महंत नरेंदर गिरी का बेहत करीबी माना जाता है लेकिन जिस तरीके से इन्वेस्टिकेशन आगे बढ़ रहा है अभी कोई भी चीजें कंक्रीट नहीं हो पाई है यही वज़ा है कि प्रयाग राज पुलिसेस पूरे मामले में फूप फूप के इन्वेस्टिकेशन आगे बढ़ा रही है मक्सूद आरम के साथ विशाल पताप सिंग इंडिया टीवी प्रयाग राज नमस्ते मैं हूं मिनाक्षी जोशी वीडियो और खबरों से अपडेट रहने के लिए इंडिया टीवी यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें बेल आइकन दबाना ना भूले जुड़े रहें इंडिया टीवी के साथ